सो गाइस अभी मैं रेस्ट कर रहा था अपने आँगन में बाहर चारपाई पे, तो मैंने इस makkhi को देखा, काफ़ी देर देखता रहा और फिर मैं अभी कैमरा लेके आया हूँ और इसे शूट कर रहा हूँ, क्योंकि ये जो कर रही है वो शूट करने लायक है। ये देखिए जिस तरीके से आगे वाले हाथों से ये मिट्टी फेंक रही है। ग्रीन कलर की ये कोई makkhi की प्रजाति है और डिज़ाइन देखिए ऊपर कितना बेहतरीन है। ये उड़ गई, ये देखिए कितनी जल्दी जल्दी मिट्टी फेंक रही है। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये डर भी नहीं रही है, जबकि कैमरा इसके इतना पास लेके आया हूँ मैं। ये अपने काम में लगी हुई है और अपने से दुगने वज़न को ये पीछे खींच लेती है, छोटे से पत्थर को। अभी शायद ये देखिए, और बहुत ही तेज़ स्पीड है इसकी, बहुत ही तेज़। ये देखिए, और ये जब पत्थर को उठाती है तो कुछ साउंड सा करती है। इसकी साउंड कैप्चर करने की कोशिश करता हूँ मैं, माइक एकदम पास में ले जाता हूँ, आप सुनिएगा ध्यान से। तो शायद इसमें साउंड कैप्चर हुई होगी इस makkhi की। ये देखिए दूर से बहुत ही छोटी makkhi है। ये देखिए, अब इसे थोड़ा सा पास लेके जाता हूँ। और कैमरा जो है ये मेरा है वीवो वाई एटी थ्री प्रो, मेरा फ़ोन है, उसके कैमरे से शूट कर रहा हूँ मैं। ये बहुत ही बढ़िया कैमरा है। ये देखिए क्लियरिटी भी आपके सामने दिख रही है। ये देखिए कितना तेज़ खोद रही है मट्टी, ये देखिए हाथों से, और डर भी नहीं रही है, जबकि मैं इतना पास कैमरा और साथ में बोल भी रहा हूँ। ये देखिए पत्थर को पीछे ले जा रही है और मट्टी को पीछे किस तरीके से फेंक रही है। ये उड़ गई फिर से। तो ये जो मेन कर जो रही है वो मैं दिखाता हूँ आपको, ये कर क्या रही है आज। ये अपना छोटा सा एक इसका घर सा बना रही है शायद आगे में, इसने खोद रखा है, दिखाता हूँ। ये देखिए ये इतना खोदा है इसने, और बाकी अभी पीछे की जो मिट्टी है वो देखिए पीछे साफ करते हुए आ रही है। और अभी ये देखिए अंदर आएगी। ये देखिए किस तरीके से अपने हाथों से खोद रही है। ये देखो, ये फिर से उड़ गई। बहुत ही सुंदर सी मक्खी है, डर भी नहीं रही है। ये देखिए, अभी कैमरा बहुत ही ज़्यादा पास में ले जा चुका हूँ मैं और ये बिल्कुल भी नहीं डर रही है। ये देखो, इसके चार पैर हैं और ये आगे दो हाथ और ये इसके दांत भी है शायद, कांटे जैसे दो। हाँ, ये फिर से उड़ गई। दिखाता हूँ, देखिएगा अभी। हम्म, ये देखिए, ये देखिए, अपने दांतों से पकड़ के पत्थर को पीछे खींच रही है अपने। बहुत ही बढ़िया सा सीन सा दिख रहा है ये देखो, मतलब बहुत ही छोटी सी मक्खी है जो कि मैं बहुत नज़दीक से कैमरे से शूट कर रहा हूँ और क्लियरिटी आपके सामने है। देखिए, ये देखो, ये पीछे से वापस, ये देखो कितनी तेज, कितनी तेज देखिए मिट्टी खोद रही है। इसका उड़ने का जो साउंड है वो आप देखिएगा अभी। ये जब उड़ती है जब बहुत बढ़िया साउंड करता है, ये देखना अभी। तो हो सकता है इसमें साउंड कैप्चर हुआ हो मक्खी का। अगर आपको पता हो कि ये कौन सी मक्खी है, कौन सी प्रजाति है मक्खी की, तो मुझे कमेंट में बताइए, कमेंट में बताना ज़रूर ज़रूर। और अभी आपको दिखाते हैं कुछ स्लो मोशन वीडियोस इस मक्खी के। तो जैसे कि आप देख रहे हैं इसकी मेहनत को, इसकी मेहनत के लिए एक लाइक तो बनता है, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना इस मक्खी के लिए, बेचारी के लिए, इसके हार्डवर्क के लिए।
तो गाइस इस makkhi से आज हमें ये सीख मिलती है कि कोई कुछ भी बोले, कुछ भी करे, हमें अपने काम से मतलब रखना चाहिए, हार्ड वर्क करते रहना चाहिए। जैसे कि मैं अब इसकी वीडियो बना रहा हूँ, बहुत ही नज़दीक कैमरा भी है, इसे सब दिख भी रहा होगा, फिर भी ये डर के ऐसे नहीं कि उड़ गई हो, ये अपने काम में लगी हुई है। तो गाइज़ ये मैंने वीडियो बस ऐसे ही शूट कर ली थी क्योंकि ये कुछ यूनिक सा लगा मुझे और ये पहली बार देखा मैंने अपने गांव में इस makkhi को, तो शूट कर लिया। तो गाइज़ मिलते हैं अगले VLOG में, तब तक के लिए जय हिंद।